नमस्कार दोस्तों, UPPSC Daily News में आप सभी लोग का स्वागत है। तो जी हाँ दोस्तों, ये वीडियो है MPPSC से संबंधित एक वैकेंसी जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण वैकेंसी है, जिसमें मैं आप सभी लोग को पूरी डिटेल बताऊंगा। एग्ज़ाम के फॉर्म भरने शुरू होंगे, कब लास्ट डेट है, पेमेंट लास्ट डेट कैसे है, करेक्शन डेट, कितनी फीस है और डीएसपी जो पोस्ट है dsp radio और कंप्यूटर डीएसपी की है, तो इसमें dsp radio में कितने पद हैं, कंप्यूटर डीएसपी में कितने पद हैं और साथ में इनके अलग-अलग सिलेबस क्या है, जीके है कि नहीं है, ये सारी चीज़ों पे मैं बात करूंगा और कौन से लोग एलिजिबल होंगे इस वैकेंसी को अप्लाई करने के लिए। तो बिना देरी किए चलिए शुरू कर देते हैं। स्क्रीन पे मैं सारी चीज़ें लिख लिख करके आप सभी लोगों को बताऊंगा। देखिए, ये डिप्टी एसपी रेडियो की मैं बात कर रहा हूँ अभी फ़िलहाल के लिए, और और इसमें कंप्यूटर जो सेक्शन है उसके लिए मैं बात कर रहा हूँ। तो इसमें मैं आपको बता दूं कि जो एप्लीकेशन स्टार्ट होने वाला है उसकी डेट है 5/7/2021 और मैं आपको बता दूं इसमें लास्ट डेट अप्लाई की है 4/8/2021। ठीक है, ये एप्लीकेशन स्टार्ट होगा 5/7 से और लास्ट डेट है 4/8/2021। अब इसमें पेमेंट के लिए लास्ट डेट जो रखी गई है, पेमेंट के लिए जो लास्ट डेट है वो भी 4/8/2021 को रखा गया है। ठीक है, अब इसमें करेक्शन डेट की हम बात कर लेते हैं। तो करेक्शन के लिए इसमें है डेट है करेक्शन, आप सब लोग अगर कुछ गलती हो जाए उसमें करेक्शन कर पाएंगे जीरो छः जीरो आठ दो हज़ार इक्कीस, छः आठ दो हज़ार इक्कीस तक ये है। एग्ज़ाम डेट अभी जो है वो सून है, जल्द इसके विषय में आपको इसके ऑफिशियल साइट से अपडेट मिलती रहेगी। देखिए, इसमें जो आयु है, एज है, एज वो कौन से लोग एलिजिबल हैं, मिनिमम 21 साल हैं और मैक्सिमम 33 ईयर है। इसमें इस आयु के लोग एलिजिबल होंगे और साथ में एज रिलैक्सेशन भी है MPPSC के एज पर एज रूल पे। ठीक है, तो ये जो है ये चीज़ें हैं इसमें। अभी हम फीस की ना बात करते हुए इसमें हम पदों की संख्या की बात कर लेते हैं, फिर लास्ट में हम फीस की बात करेंगे। देखिए, इसमें है dsp radio की हम बात करेंगे, dsp radio की हम बात करेंगे तो मैं आपको बता दूं कि जनरल के लिए इसमें 4 सीट है और ओबीसी के लिए है इसमें 3 सीट है और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए है 1 सीट, एससी के लिए है 2 सीट और एसटी के लिए है इसमें 3 सीट। कुल टोटल 13 सीट आपकी इसमें अवेलेबल हैं dsp radio के लिए। अब हम बात कर लेते हैं dsp computer के लिए हम बात कर लेते हैं।
DSP computer में हम जनरल की अगर बात कर लें तो एक सीट है और ओबीसी की बात कर लें हम तो इसमें भी एक सीट है। और एससी, एसटी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में बात कर लें तो जीरो जीरो सीट, यानी कोई भी सीट नहीं। कुल सीटों की संख्या इसमें दो है। तो बहुत ही टफ रहने वाला है। काफ़ी लोग इस एग्ज़ाम के फॉर्म को फिलअप करेंगे। आपको पता है जैसा कि जो छात्र हैं, कई छात्रों ने इंजीनियरिंग सर्विस को पास कर लिया है और इसमें जो एलिजिबिलिटी मांगी गई है वो बीटेक के लिए ही मांगी गई है। तो काफ़ी हद तक इस फॉर्म को फिलअप किया जाएगा। बेरोजगारी का स्तर आप सभी लोग अच्छे से देख रहे हैं। तो हम बात कर लेते हैं इसमें dysp radio के लिए कौन सी एलिजिबिलिटी चाहिए आप सभी लोगों को। dysp radio के लिए कौन सी एलिजिबिलिटी चाहिए, इसके लिए आपको बीई होना ज़रूरी है, साथ में बीटेक होना ज़रूरी है। और हम बात कर लें ये BTech engineering degree in electronics में होनी चाहिए, engineering degree degree in electronics में और टेलीकम्युनिकेशन में। अब हम बात कर लेते हैं dsp Computer की बात कर लें, अगर हम dsp Computer की बात करें तो इसमें भी बीई के साथ में बीटेक और ये BTech engineering degree in computer science के लिए चाहिए, सीएस डिपार्टमेंट के लिए, और वो वो था टेलीकम्युनिकेशन और के लिए। अब हम बात कर लेते हैं इसके एग्ज़ाम सेंटर की बात कर लें अगर हम, तो एग्ज़ाम सेंटर कहाँ कहाँ रहने वाले हैं, कहाँ कहाँ आपका सभी लोगों का एग्ज़ाम हो सकता है। देखिए पहला सेंटर इसमें इंदौर, आप सभी लोग अगर हैं तो वहाँ से कहीं से भी फिलअप कर सकते हैं। दूसरा है भोपाल, और इसमें तीसरा है जबलपुर, और चौथा है इसमें ग्वालियर, जबलपुर और चौथा है इसमें ग्वालियर के लिए। तो ये आपके सेंटर्स हो जाएंगे। यहाँ पे आप सभी लोग अपने मनपसंद जगहों पे सेंटर दे सकते हैं। अब मैं इसके सिलेबस की बात कर लूँ कि क्या सिलेबस है। देखिए मैं आपको बता दूँ कि dysp radio के लिए और dsp Computer के लिए दोनों के लिए जीके सेम है, जीके आएगा ही, लेकिन dysp radio का सिलेबस अलग है और कंप्यूटर का जो सिलेबस है ये दोनों सिलेबस अलग अलग हैं, डिफरेंट डिफरेंट हैं। बाकी दोनों के लिए जो जीके है वो जीके का भी मैं पूरा आप सभी लोगों को दिखा दूंगा कि कौन से टॉपिक से जीके पूछा जाएगा, ये मैं दिखा दूंगा, और साथ में जो अलग अलग रेडियो और कंप्यूटर सिलेबस है उसको मैं दिखा दूंगा। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं कि दोनों के लिए जीके क्या रहने वाला है, जीके सेम रहेगा, उसकी मैं बात कर लेता हूँ। तो आइए देखते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, जैसा कि स्क्रीन पे आप सभी लोग देख पा रहे हैं, राज्य यांत्रिक सेवा परीक्षा ये है और इसके जो पाठ्यक्रम है इसके विषय में हम चर्चा कर लेते हैं। देखिए इसमें पहला है मध्य प्रदेश का इतिहास, संस्कृति एवं साहित्य, पूरे हेडिंग से दिए गए हैं, आप सभी लोग देख सकते हैं। आप सभी लोग के लिए स्क्रीन पे एकदम साफ साफ दिख रहा होगा। दूसरा टॉपिक है इसमें मध्य प्रदेश का भूगोल, यानी जो भी चीज़ें रहेंगी मध्य प्रदेश से संबंधित पूरे टॉपिक दिए गए हैं स्क्रीन पे देख सकते हैं। तीसरी है मध्य प्रदेश की राजनीति एवं अर्थशास्त्र, इसके विषय में भी पूरी टॉपिक यहाँ पे दिया गया। कुल पांच टॉपिक इसमें जीके में रहने वाले हैं। कितने क्वेश्चन आएंगे, कितने देर का पेपर है इसके विषय में, और साथ में कितनी फीस है इसके विषय में मैं जस्ट लास्ट में चर्चा करूंगा। तो बहुत छोटा वीडियो होने वाला है, इसको लास्ट तक देखें, स्किप मत करें। अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय और मध्य प्रदेश की महत्वपूर्ण समसामयिक घटनाएं चौथा है जो कि टॉपिक यहाँ दिया गया है। सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी के लिए यहाँ पे पूरा टॉपिक दिया गया है, ठीक है। तो ये आप सभी लोग के लिए मैं इंग्लिश में भी है, यहाँ पे इंग्लिश के जो छात्र होंगे उनके समझने के लिए यहाँ पे है। स्क्रीन पे सेम टॉपिक इंग्लिश में ही यहाँ पे दिया गया है। तो अब हम बात कर लेते हैं रेडियो के अलग से जो सिलेबस है उसके विषय में दिखा देते हैं आप सभी लोग को, और कंप्यूटर के लिए क्या सिलेबस है उसके विषय में। तो जी हाँ दोस्तों, डिप्टी एसपी रेडियो में मैं बता रहा हूँ और डी डिप्टी एसपी रेडियो में बता रहा हूँ आप सभी लोगों को। रेडियो के लिए ये सिलेबस है। देखिए इसमें क्या दिया गया है, physical electronics, electronics device and ICS, इससे रिलेटेड रहेंगे। टॉपिक आप सभी लोगों के सामने स्क्रीन पे यहाँ पे दिया गया है। दूसरा है सिग्नल्स एंड सिस्टम के लिए है, टॉपिक यहाँ पे स्क्रीन पे दिया गया है। तीसरा है नेटवर्क थ्योरी के लिए है, जो कि टॉपिक भी यहाँ पे है। और चौथा है इलेक्ट्रॉनिक मैग्नेटिक थ्योरी के लिए है, टॉपिक इसका पूरा दिया गया हुआ है। साथ में इलेक्ट्रॉनिक मेजरमेंट एंड इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए भी पांचवा टॉपिक यहाँ पे दिया गया है। तो मैं आपको बता दूं कि इससे संबंधित पांचवें में जो कि दो तीन और भी हैं, इसमें एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक सर्किट भी दिया गया है और साथ में डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक सर्किट भी है और कंट्रोल सिस्टम भी है, कम्युनिकेशन सिस्टम भी इसमें दिया गया है। साथ ही में इसमें माइक्रोवेव इंजीनियरिंग के लिए भी है जो भी हैं, और कंप्यूटर इंजीनियरिंग के लिए भी है। तो ये रहा बीई का जो आप सभी लोग का डिप्टी एसपी में रेडियो का जो सिलेबस है वो आप सभी लोग के सामने ये रहा है। और जैसा भी आप सभी लोग कहेंगे तो ऑफिशियल साइट से जाके वहाँ से ये डाउनलोड भी कर सकते हैं। ये आपके डीप अध्ययन के लिए है कि स्क्रीन पे पता नहीं आपको उतना समझ में आया कि नहीं। अब हम बात कर लेते हैं dsp computer की सिलेबस। तो जी हाँ दोस्तों, जैसा कि ये डिप्टी एसपी कंप्यूटर के लिए हम बात करेंगे, कंप्यूटर इंजीनियरिंग के लिए यूनिट वाइज सारी चीज़ें दी गई हैं। पहला इसमें दिया गया है computer architecture organisation parallel and distribute computing से संबंधित है। नेक्स्ट है computer programming, programming data structure and object oriented analysis and design, इससे संबंधित है। और जी की टॉपिक यहाँ पे नीचे दिया गया है। तीसरे में है इसमें system programming and operating system यहाँ पे दिया गया है। तो सिलेबस आप सभी लोग देख सकते हैं स्क्रीन पे ही, या फिर ऑफिशियल आप सभी लोग नोटिफिकेशन वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि ये सिलेबस आपके अपने रूम में लिखा होना चाहिए, या तो इसका जेरॉक्स सभी लोग निकाल के रखेंगे तभी काम हो पाएगा, क्योंकि एक एक बोलना मेरे लिए थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा और आप वीडियो। अब हम बात कर लेते हैं इसके एग्ज़ाम ड्यूरेशन की, कितने क्वेश्चन रहेंगे, क्या रहेंगे और कैसे कितने फीस में ये फॉर्म भरा जा रहा है।
तो जी हाँ दोस्तों, अगर हम बात कर लें तो इसमें आप सभी लोग देख सकते हैं ये जो डिप्टी एसपी रेडियो के लिए गृह विभाग के लिए पद है, इसमें वेतन है छप्पन हज़ार सौ रुपये से एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये। समयानुसार राज्य की जो सरकार रहेंगी वेतन और भत्ते बढ़ते रहेंगे, ये सारी चीज़ें भी हैं। कंप्यूटर के लिए अगर हम बात कर लें डिप्टी एसपी में तो इसमें भी सेम ही सारी चीज़ें गृह विभाग के लिए है और सैलरी भी सेम ही रखी गई है। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम बात करेंगे इसमें क्या है इसकी। तो जैसा कि स्क्रीन पे आप सभी लोग देख पा रहे हैं, एकदम डिटेल में मैं आपको बताना चाहूँगा सारी चीज़ें। बिल्कुल देखिए, जो दोनों पेपर हैं दोनों पेपर सेम है। बस आपको मैं बता दूं कि खंड अ यानी जीके का जो प्रश्न है उसमें डेढ़ सौ पूर्णांक के होंगे, साथ ही में तीन घंटे की अवधि आप सभी लोग को दी जाएगी, जिसमें आप सभी लोग को ब में संबंधित अभियांत्रिक विषय जो आपके हैं रेडियो और कंप्यूटर से संबंधित, जिसमें तीन सौ के होंगे और कुल टोटल मिला के साढ़े चार सौ, और इसमें इंटरव्यू भी होने वाला है पचास नंबर का, तो कुल पाँच सौ अंक के ये तीन घंटे के। पहले तो ये आपका पेपर जो रहेगा दोनों अ ब सेकंड फर्स्ट और सेकंड मीटिंग, पहला डेढ़ सौ पूर्णांक का, दूसरा तीन सौ का, तीन घंटे का पेपर रहने वाला है। ये टोटल साढ़े चार सौ नंबर के होंगे। साक्षात्कार पचास नंबर का है, कुल पचास पाँच सौ प्रश्न पूर्णांक के ये पेपर आप सभी लोग के होंगे। तो जो कि प्रश्न पत्र योजना भी आप सभी लोग स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, इसको लिखना जरूरी है। और आप सभी लोग से मैं एक सलाह दूंगा कि आप सभी लोग जा कर के इसके ऑफिशियल साइट से इसका नोटिफिकेशन जरूर डाउनलोड कर लें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, ताकि ऐसे ही आप सभी लोग के लिए हम और अच्छे से जो भी वैकेंसी महत्वपूर्ण हो जिसके विषय में लोग नहीं जान पाते हैं, इसी प्रकार की कोई वैकेंसी जो चर्चित है उनके विषय में सब जान जाते हैं, लेकिन कुछ दबी वैकेंसियाँ जिनके सिलेबस को नहीं जान पाते लोग, जिनके विषय में नहीं जानकारी होती है उनको, वो लोग इस फॉर्म को छोड़ देते हैं, जो कि उनके लिए बहुत ज़रूरी होता है। ऐसे ऐसे फॉर्म की सारी डिटेल्स मैं आप लोगों को देता रहूँगा। लास्ट में हम बात कर लेते हैं इसके फ़ीस की। तो फ़ीस की अगर हम बात कर लें, जनरल और अदर स्टेट के लिए अगर हम बात करें तो फ़ीस इसमें हज़ार रुपये रखी गई है, और मध्य प्रदेश के जो मूल निवासी हैं उनके लिए पाँच सौ रुपये इसकी फ़ीस रखी गई है, और इसमें करेक्शन चार्ज भी पचास रुपये रखा गया है। तो ये दोस्तों आप सभी लोग की फ़ीस है जो कि यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।